BPSC maker के इस नए एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में 28 जुलाई 2022 से संबंधित बिहार करंट अफेयर्स और साथ ही राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं सहित करंट अफेयर्स के जितने भी प्रश्न बनेंगे संबंधित सारी जानकारी आपको विस्तार पूर्वक दिया जाएगा। इस श्रृंखला के सारे वीडियो बिहार की प्रतियोगी परीक्षाएं खास करके 2022 में जितनी परीक्षाएं आयोजित होने वाली है सभी परीक्षाओं के दृष्टिकोण से समान रूप से उपयोगी है। तो इस श्रृंखला को रेगुलर बेसिस पर फॉलो कीजिए, निसंदेह ही यहाँ से आपके एग्जाम में आपकी काफ़ी ज़्यादा मदद होने वाली है। अब यहाँ पर हम चलेंगे पिछले वीडियो के प्रश्न पे। ये प्रश्न हमने आपसे पिछले वीडियो में पूछा था। प्रश्न था कि हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारतीय पासपोर्ट कितने स्थान पर रहा है। विस्तृत तौर पर यहाँ पर आपको जानकारी दिया गया था और आपको मैंने बताया था भारतीय पासपोर्ट की बात किया जाए तो भारतीय पासपोर्ट इस इंडेक्स में सतासीवें स्थान पर था, जबकि इस सूचकांक में शीर्ष स्थान की बात करें तो जापानी पासपोर्ट इस सूचकांक में प्रथम स्थान पर है। तो ये सारी चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। नवीनतम रिपोर्ट जो भी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स की आई थी, इस आधार पर भारत का जो पासपोर्ट है इसे सतासीवां स्थान मिला है। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हमारा इस प्रश्न का राइट आंसर था। अब यहाँ पर पहले प्रश्न पे जाने से पहले आपको बता दूं कि 2021 का बिहार स्पेशल करंट अफेयर्स का एक पीडीएफ लॉन्च हुआ था, वार्षिकांक वॉल्यूम था ये। इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप वहां पर जाकर के इसको डाउनलोड कर सकते हैं। आपको जानकारी दे दूं कभी हाल ही में इसमें एक ऑफर आया है जो इसका फी है एक सौ रुपया से घटाकर अब कर दिया गया है इक्यावन रुपये। ये बिहार करंट अफेयर्स का एक निचोड़ है जो कि बिहार के प्रतियोगी परीक्षाओं में आपकी काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है। तकरीबन एक हज़ार से अधिक प्रश्नों का यहाँ पर संग्रह है और सभी प्रश्नों का इसमें समग्र विश्लेषण डाला गया है ताकि आपका स्टेटिक पोर्शन भी मजबूत हो, आप एग्जाम में बेहतर स्कोर कर पाएं। तो बिहार के प्रतियोगी परीक्षाओं की अगर तैयारी में लगे हैं तो इस पीडीएफ को जरूर डाउनलोड कीजिएगा। और इसके अलावा हमारे जितने भी स्टडी मटेरियल और नोट्स वगैरह होते हैं सभी के सभी आप BPSC Maker ऐप के थ्रू डाउनलोड कर सकते हैं। BPSC Maker ऐप को प्ले स्टोर से डाउनलोड कीजिए और वहीं पर सारा कंटेंट, सारा नोट्स हमारा आपको एक साथ मिल जाएगा। अब यहाँ पर हम चलेंगे आज के इस वीडियो के पहले प्रश्न पे। तो आज के इस वीडियो का हमारा पहला और सबसे महत्वपूर्ण प्रश्न है कि हाल ही में बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय के पहले कुलपति के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, यानी कि पहले वाइस चांसलर के रूप में किनकी नियुक्ति की गई है। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि डॉक्टर सुरेंद्र नाथ सिन्हा। आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में नवगठित बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय के पहले कुलपति के रूप में डॉक्टर सुरेंद्र नाथ सिन्हा को नियुक्त किया गया है। आपको ध्यान रखना, इस यूनिवर्सिटी का गठन बिहार में भी हाल ही में हुआ है, जिसके पहले कुलपति के तौर पर डॉक्टर सुरेंद्र नाथ सिन्हा को नियुक्त किया गया है। सुरेंद्र नाथ सिन्हा की बात करें तो वे पटना मेडिकल कॉलेज अस्पताल के पूर्व प्राचार्य हैं और इनकी अवधि की बात किया जाए, इनका कार्यकाल की बात किया जाए तो डॉक्टर सुरेंद्र नाथ सिन्हा का कार्यकाल उनके 75 वर्ष की आयु प्राप्त करने तक होगा।
अब अगले पॉइंट की बात करें तो बिहार राज्य के सभी मेडिकल कॉलेज, पारा मेडिकल संस्थान, आयुर्वेदिक कॉलेज और यूनानी संस्थान इसके अधीन होंगे। यानी कि जो नवगठित बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय है, इनके अधीन सारे बिहार के जो चिकित्सा के क्षेत्र में जितने भी मतलब संस्थान कार्य कर रहे हैं वो इसके अधीन होंगे, यानी कि बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय के। हालांकि अब तक की बात किया जाए तो अब तक राज्य में इन सारे मेडिकल कॉलेजों का जो संचालन किया जाता था ये आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय द्वारा किया जाता था, लेकिन अब इसकी स्थापना के बाद इसका जो कह सकते हैं संचालन होगा वो बिहार स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय के द्वारा किया जाएगा। अब यहाँ पर हम आगे पॉइंट में एक जानकारी आपके साथ साझा किया है कि इससे पहले भारत में स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय केवल गुजरात और हरियाणा में है। तो इस दृष्टिकोण से देखें तो बिहार ऐसा पहल करने वाला भारत का तीसरा राज्य बना है, यानी कि इससे पहले गुजरात और हरियाणा में इस तरह का विश्वविद्यालय पहले से विद्यमान है या फिर स्थापित है। ऐसे में बिहार इस तरह का करने वाला तीसरा राज्य बना है और अभी हाल ही में इसके कुलपति बने हैं डॉक्टर सुरेंद्र नाथ सिन्हा, कुलपति यानी कि वाइस चांसलर। चलिए बढ़ते हैं अगले हम यहाँ पर दूसरे प्रश्न पे। ये दूसरा प्रश्न है कि हाल ही में आई एक रिपोर्ट के अनुसार देश के कुल आम उत्पादन में बिहार की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत है। ये आंकड़े अभी हाल ही में सामने आए थे और बता दूं इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ग्यारह प्रतिशत हिस्सा बिहार का है। पूरे भारत में जितने भी आम का उत्पादन होता है उसमें से बिहार की हिस्सेदारी है ग्यारह प्रतिशत। डिटेल जानकारी आपको दे दूं कि आम के उत्पादन में बिहार देश का चौथा स्थान है। बिहार का जो देश में स्थान है ये चौथा स्थान है, लेकिन देश के कुल आम उत्पादन में बिहार की जो हिस्सेदारी है ये ग्यारह प्रतिशत है। भले ही ये आम के उत्पादन में चौथे स्थान पर आते हैं, लेकिन हिस्सेदारी की बात करें तो केवल और केवल ग्यारह प्रतिशत हिस्सेदारी है बिहार की आम के उत्पादन में। वर्तमान आंकड़ों के मुताबिक बात करें तो बिहार में आम का जो वार्षिक उत्पादन होता है ये पंद्रह दशमलव पाँच जीरो लाख टन यहाँ पर प्रत्येक वर्ष आम का उत्पादन होता है। बिहार में अगर हम किसी जिलों की बात करें तो बिहार में आम के उत्पादन में दरभंगा जिला अव्वल है। आम की बात यहाँ पर आए है तो एक जानकारी ये भी आप लोग नोट करेंगे कि बिहार में उत्पादित आम की विभिन्न प्रजातियों में से भागलपुर की जर्दालू आम को भारत सरकार की ओर से वर्ष 2018 में जीआई टैग प्रदान किया गया था। भारत सरकार के द्वारा ये जर्दालू आम जो भागलपुर क्षेत्र का प्रमुख एक आम है, इसे जीआई टैग मिला था 2018 में। जर्दालू आम के साथ साथ 2018 में कतरनी चावल और मगही पान को भी जीआई टैग प्रदान किया गया था। जीआई टैग का अर्थ होता है ज्योग्राफिकल इंडिकेशन टैग, यानी कि भौगोलिक दृष्टिकोण से देखा जाए तो किसी भी उत्पाद को उस क्षेत्र का एक विशेष दर्जा प्रदान किया जाता है, जिससे उसकी इंटरनेशनल मार्केटिंग थोड़ी सी आसान होती है और बड़े पैमाने पर होती है, उसे एक अलग पहचान मिलती है। तो ये सारी चीज़ें जीआई टैग के अंतर्गत आपको याद रखना है। और एक प्रश्न आपके एग्जाम में इस प्रकार से पूछे जा सकते हैं कि किस अधिनियम के तहत जीआई टैग लाया गया था, तो उन्नीस सौ निन्यानवे के अधिनियम के तहत जीआई टैग लाया गया था। इसी एक्ट के तहत ये भारत में कह सकते हैं संचालित हो रहा है। इसके अलावा अभी हाल ही में जो बिहार के एक उत्पाद को, जो कि मखाना को जीआई टैग दिलाने की बात चल रही थी, इसे मिथिला मखाना के नाम से जीआई टैग दिया गया। पहले इसे नाम दिया गया था बिहार मखाना, लेकिन इसे बाद में संशोधित करते हुए मिथिला मखाना कर दिया गया है, जो कि आपको ध्यान रखना है। ये मिथिला क्षेत्र में मखाना का उत्पादन बिहार में बड़े पैमाने पर होता है, इसी वजह से इसे अलग पहचान देने के लिए मिथिला मखाना नाम दिया है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखना है, कभी भी किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं।
नेक्स्ट होगा हमारा यहाँ पर तीसरा प्रश्न। ये प्रश्न के हाल ही में बिहार के वरिष्ठ स्वतंत्रता सेनानी विष्णुदेव नारायण सिंह का निधन हुआ है, बताएं कि वे बिहार के किस जिले के निवासी थे। तो इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि वे बिहार के गया जिले के निवासी थे, जिनका भी हाल ही में निधन हुआ है। आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में वरिष्ठ स्वतंत्रता सेनानी विष्णुदेव नारायण सिंह का निधन हुआ है। आप उन्हें यहाँ पर इस इमेज में देख सकते हैं। और मूल रूप से बात किया जाए तो वो मूल रूप से गया के चितोखर टिकारी निवासी थे, ये जानकारी नोट कीजिएगा। और साथ साथ विष्णुदेव नारायण सिंह वर्ष उन्नीस सौ उनचालीस में महज चौदह वर्ष की आयु में अंग्रेजों के खिलाफ स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल हुए थे। और इसके अलावा एक पॉइंट ये भी है कि वे बिहार राज्य स्वतंत्रता सेनानी संगठन के अध्यक्ष भी रहे थे। तो ये सारी जानकारी यहाँ से आपको नोट करना है, हो सकता है आपके एग्जाम में पूछे जाएं, क्योंकि ये जो प्रश्न हमने लिया है ये ट्विटर पर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने इनको श्रद्धांजलि देते हुए एक ट्वीट किया था, शोक व्यक्त किया था, वहीं से हमने इस प्रश्न को शामिल किया है। तो हमें भी लगा कि ये प्रश्न एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, जिसके बाद ही यहाँ पर हमने इस प्रश्न को शामिल किया है। तो नोट कीजिएगा, स्वतंत्रता सेनानी भी हाल ही में जिनका निधन हुआ विष्णुदेव नारायण सिंह का, ये बिहार के गया जिले के रहने वाले थे। एक जानकारी यहाँ पर आपको दे दूं कि जो लोग बिहार में आयोजित होने वाले सिक्सटी सेवन बीपीएससी प्रीलिम्स की तैयारी में लगे हैं और घर बैठे तैयारी कर रहे हैं, तो वैसे छात्र BPSC Maker App पर टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कर सकते हैं। पचास प्रैक्टिस सेट के एक श्रृंखला डेली एक टेस्ट सीरीज को ज्वाइन कीजिए और यहाँ से आप खुद से अपनी तैयारी का आकलन कर पाएंगे कि आगामी एग्जाम के दृष्टिकोण से आप कितने प्रिपेयर हैं। हजारों विद्यार्थी इसमें शामिल हैं, तो आप लोग भी इसमें शामिल हो सकते हैं और अपनी तैयारी का सही तरीके से आकलन कर सकते हैं। ये फिलहाल हिंदी भाषा में उपलब्ध है। ये दो मोड में आपको मिलेगा, एक तो ऑनलाइन टेस्ट होगा, साथ ही साथ आप उसका पीडीएफ फाइल भी डाउनलोड कर पाएंगे और पीडीएफ फाइल में सभी प्रश्नों का वहां पर आपको समग्र विश्लेषण मिलेगा, जिसके माध्यम से आप ये एनालिसिस कर पाएंगे कि आपकी तैयारी किस आधार पर हुई। अब यहाँ पर बिहार से संबंधित जो बेसिक से फैक्ट है उसे हम लोग देख लेते हैं। तो भारत वाले मैप पर यह बिहार की स्थिति है। बिहार की चौहद्दी की बात किया जाए तो उत्तर में नेपाल, दक्षिण में झारखंड, पूर्व में पश्चिम बंगाल और पश्चिम में उत्तर प्रदेश है। बिहार की राजधानी की बात करें तो राजधानी है पटना। पटना के बारे में दो प्रश्न आपको कंफ्यूज करा सकता है एग्जाम में, क्योंकि कई बार ये प्रश्न पूछे गए। आपको जानकारी दे दूं कि पटना नगर की जो स्थापना हुई थी ये उदयन के द्वारा किया गया था, जबकि पटना में सैनिक छावनी का जो निर्माण हुआ था गंगा नदी के किनारे, ये आजाद शत्रु के द्वारा किया गया था लिच्छवियों पर आक्रमण करने के लिए। तो दोनों जानकारी यहाँ से नोट कीजिएगा। वर्तमान में बिहार के राज्यपाल की बात करें तो फागू चौहान है, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार है जो कि बिहार के बाईसवें मुख्यमंत्री हैं। राजकीय पक्षी की बात करें तो राजकीय पक्षी गौरैया है। अभी हाल ही में बीस मार्च दो हज़ार बाईस को विश्व गौरैया दिवस मनाया गया, जिसका थीम था आई लव स्पैरो। राजकीय पशु की बात करें तो बिहार का राजकीय पशु बैल है, राजकीय वृक्ष है पीपल, राजकीय फूल है गेंदा। फूल को लेकर बहुत सारे लोग कंफ्यूज करते हैं, नोट कीजिएगा राजकीय फूल यानी कि राजकीय जो फ्लावर है ये मैरीगोल्ड अर्थात गेंदा है। जनसंख्या घनत्व की बात करें तो बिहार का जनसंख्या घनत्व दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के आधार पर ग्यारह सौ छह व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर है। क्षेत्रफल की बात किया जाए तो चौरानवे हजार एक सौ तिरसठ बिहार का क्षेत्रफल है। राजभाषा में बात करें तो प्रथम राजभाषा हिंदी तथा द्वितीय राजभाषा बिहार की उर्दू है। और इस साथ साथ यहाँ पर नोट कीजिएगा बिहार की लंबाई तीन सौ पैंतालीस किलोमीटर और चौड़ाई चार सौ तिरासी किलोमीटर है। विधान परिषद की पचहत्तर सीटें, विधानसभा की दो सौ तैंतालीस सीटें, राज्यसभा की सोलह और लोकसभा की चालीस सीटें बिहार में निर्धारित है।
बिहार में लोक नृत्य की बात करें तो जाट, जाटिन, कजारी, पानवरिया और विदेशिया यहाँ की प्रमुख लोक नृत्य है। और जो एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है कि दो स्वास्तिक के बीच में बौद्ध वृक्ष, ये बिहार का राजकीय चिन्ह है, आप सभी लोग नोट करेंगे। क्षेत्रफल की चर्चा यहाँ पर हमने किया था। आपको एक जानकारी ये दे दूं कि जब झारखंड का गठन हुआ था 15 नवंबर 2000 ईस्वी को, झारखंड जब गठित हुई थी बिहार से अलग होकर, तो उस समय संपूर्ण भूभाग का 46% भूभाग के साथ झारखंड राज्य का गठन हुआ था। लेकिन बिहार के क्षेत्र में जो हिस्सा रहा था ये 54% हिस्सा रहा था। ये जानकारी भी आपको ध्यान रखना है। और झारखंड की बात करें तो झारखंड के पहले मुख्यमंत्री थे बाबूलाल मरांडी। इतनी सारी जानकारी आप नोट कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है आपके एग्जाम के लिए। अगला है चौथा प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में किस राज्य के बुरहानपुर जिला देश का पहला हर घर जल प्रमाणित जिला बन गया है। इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में आप इसे रखेंगे और इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मध्य प्रदेश। विस्तृत जानकारी आपको दे दूं कि हाल ही में मध्य प्रदेश का बुरहानपुर जिला देश का पहला हर घर हर घर जल प्रमाणित जिला बन गया है। रिपोर्ट के मुताबिक बात करें तो रिपोर्ट के मुताबिक जिले के यानी कि बुरहानपुर जिले के दो सौ चौवन गांव के 1 लाख से अधिक घर में जल योजना के माध्यम से पानी पहुंचाया जा रहा है। और इसके माध्यम से ही यहाँ पर ये सारी बातें कही गई है। ये पहला ऐसा जिला बना है जो कि भारत का पहला ऐसा जिला है जो कि हर घर जल प्रमाणित जिला बना है। मध्य प्रदेश की चर्चा हुई तो मध्य प्रदेश से रिलेटेड हमने यहाँ पर कुछ पॉइंट को शामिल किया है कि हाल ही में मध्य प्रदेश सरकार द्वारा लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 की शुरुआत की गई। इसके अलावा मध्य प्रदेश के जबलपुर के लम्हेटा में भारत का पहला भूवैज्ञानिक उद्यान का निर्माण किए जाने की घोषणा हुई थी। और साथ ही साथ बात करें तो भारत के मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या सबसे अधिक है। वर्तमान में मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री हैं शिवराज सिंह चौहान। देखिए मध्य प्रदेश से रिलेटेड और भी कई सारे प्रश्न बने हैं, वो सभी को हमने सम्मिलित तौर पर यहाँ पर शामिल किया है। एक बार पुनः आप सभी रिवाइज कर लीजिए, एक एक पॉइंट यहाँ पर मैं आपको देने वाला हूँ, सभी को ध्यानपूर्वक समझिएगा और चीज़ों को याद रखने का प्रयास कीजिएगा। हमारा पहला पॉइंट है कि जुलाई 2022 में जारी देश भर के 112 आकांक्षी जिलों की डेल्टा रैंकिंग में मध्य प्रदेश का छतरपुर जिला को दूसरा स्थान मिला था। जुलाई 2022 में जो नवीनतम रैंकिंग जारी हुई नीति आयोग की तरफ से डेल्टा रैंकिंग जो जारी होती है जो आकांक्षी जिलों की, तो 112 जिलों की श्रेणी में मध्य प्रदेश का छतरपुर जिला को दूसरा स्थान मिला था। जबकि पहले स्थान की बात करें तो बिहार का गया जिले को पहला स्थान मिला था और राजस्थान के बरन जिला को तीसरा स्थान मिला था। तो यहाँ से आप ये तीन शीर्ष जिलों का नाम याद रखेंगे, हो सकता है एग्जाम में पूछ लिया जाए। अगला पॉइंट हमारा यहाँ पर यह है कि मध्य प्रदेश की शिवराज सरकार ने वर्ष 2022-23 यानी कि वित्त वर्ष 2022-23 के बजट में नवाचार करते हुए इसमें चाइल्ड बजट भी शामिल किया है। इस तरह का पहल करने वाला मध्य प्रदेश भारत का पहला राज्य बना है जो कि अपने बजट में जो वित्तीय बजट होता है उसमें चाइल्ड बजट को भी शामिल किया। अगला पॉइंट है कि भारत का पहला ड्रोन स्कूल मध्य प्रदेश के ग्वालियर में खुला है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
साथ ही साथ हालांकि अगर हम बात करें ड्रोन नीति की, तो भले ही ड्रोन स्कूल मध्य प्रदेश के ग्वालियर में खुला, लेकिन हिमाचल प्रदेश नई ड्रोन नीति को मंजूरी देने वाला देश का पहला राज्य है। तो यहाँ से कंफ्यूजन ना हो तो संबंधित चीज़ों को हमने इसीलिए डाल दिया है। और फिर हमारा यहाँ पर अगला पॉइंट है कि भारत रत्न स्वर कोकिला लता मंगेशकर के नाम से मध्य प्रदेश में संगीत अकादमी, संगीत महाविद्यालय और संगीत संग्रहालय की स्थापना की घोषणा की गई थी। बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है कि एक नवीनतम समझौते के तहत भारत सरकार द्वारा नामीबिया से चीते को मध्य प्रदेश के कुन्नूर राष्ट्रीय उद्यान में लाए जाएंगे। ये जानकारी हमने कल वाले आपको वीडियो में दिया था। एक समझौता हुआ नामीबिया सरकार के साथ भारत सरकार का, जिसके तहत यहाँ से कुछ चीतों को मध्य प्रदेश के कुन्नूर राष्ट्रीय उद्यान में लाए जाएंगे। अगला यहाँ पर यह है कि मध्य प्रदेश में यानी कि भारत के मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय उद्यानों की संख्या सबसे अधिक है और साथ साथ मध्य प्रदेश में रुद्राक्ष कन्वेंशन सेंटर का अनावरण अभी हाल ही में किया गया था। आप यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मध्य प्रदेश से संबंधित जो टॉप करंट अफेयर्स निकल कर सामने आते हैं वो यहाँ पर हमने शामिल किया है, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आई होप कि आप यहाँ पर ये सारी चीज़ों को याद रखेंगे। चलेंगे अगले प्रश्न पे। ये पांचवा प्रश्न है कि हाल ही में ई अमृत ऐप किसके द्वारा लॉन्च किया गया। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा ई अमृत ऐप अभी हाल ही में नीति आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया। आपको विस्तृत जानकारी दे दूं कि हाल ही में नीति आयोग द्वारा ई अमृत ऐप लॉन्च किया गया है। इसके पीछे के उद्देश्य की बात करें तो इसको लॉन्च करने का उद्देश्य इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को बढ़ावा देना और साथ साथ इस ऐप पर इलेक्ट्रॉन मोबिलिटी को लेकर चलाई जा रही योजनाओं और लाभ की जानकारी देना है, जिस वजह से अभी हाल ही में इसी उद्देश्य को ध्यान रखते हुए अभी हाल ही में नीति आयोग के द्वारा इस ऐप को लॉन्च किया गया है। अब यहाँ पर देखिए नीति आयोग की बात आई है तो नीति आयोग से जुड़े हुए बहुत सारे फैक्ट हमने यहाँ पर शामिल किया है जो कि आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। इन्हीं सारे पॉइंट्स आपके एग्जाम में प्रश्न बनते हैं, कई बार यहाँ से प्रश्न रिपीट भी हुए हैं, तो नोट कीजिएगा। नीति आयोग की जो स्थापना हुई थी ये प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा योजना आयोग के स्थान पर 1 जनवरी 2015 को किया गया था। नीति आयोग में नीति का जो फुल फॉर्म होता है ये होता है National Institute for Transforming India. और यहाँ पे हमने योजना आयोग की बात की तो योजना आयोग की जो स्थापना हुई थी ये प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू उस समय जो तत्कालीन प्रधानमंत्री थे तो उन्हीं के शासनकाल में 1950 में इसकी स्थापना हुई थी। लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1 जनवरी 2015 को इसे स्थानांतरित करते हुए इसके स्थान पर नीति आयोग की स्थापना की। नीति आयोग की बात करें तो नीति आयोग सरकार के थिंक टैंक नीति के रूप में कार्य करती है। जिस प्रकार से योजना आयोग में योजना आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते थे, उसी प्रकार से नीति आयोग में भी नीति आयोग के जो अध्यक्ष होते हैं ये प्रधानमंत्री होते हैं। तो वर्तमान समय के दृष्टिकोण से देखें तो नीति आयोग के जो अध्यक्ष हैं नरेंद्र मोदी हैं। उपाध्यक्ष की बात करें तो अभी हाल ही में सुमन बेरी नीति आयोग के उपाध्यक्ष बने हैं तथा सीईओ की बात किया जाए तो परमेश्वर अय्यर जो कि नीति आयोग के नए सीईओ हैं। तो ये सारी जानकारी यहाँ से ध्यान रखिए। एक जानकारी यहाँ पर हमने कुछ समय पहले आपको दिया था कि हाल ही में नीति आयोग द्वारा national data and analytics platform launch किया गया था। तो ये सारे पॉइंट को आपको ध्यान रखना है। आप अगर रेगुलर बेसिस पर हमारे वीडियो को फॉलो करेंगे तो निसंदेह ही आपको बहुत ज़्यादा फायदा होने वाला है।
रेगुलर बेसिस पर वीडियो फॉलो करने का फायदा यहाँ पर यह होगा कि सम्मिलित तौर पर आप चीज़ों को समझ पाएंगे और आपको लंबे समय तक के लिए याद होगा, क्योंकि यहाँ पर हम इस सीरीज के अंतर्गत वैसे फैक्ट को शामिल करते हैं जिससे आपका रिविजन भी होता रहे और साथ साथ स्टेटिक पोर्शन भी आपका मजबूत हो। तो इस दृष्टिकोण को ध्यान रखिए, अगर आप बिहार में आयोजित होने वाले किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी में मुख्य रूप से लगे हैं तो इस श्रृंखला को फॉलो कीजिए। निसंदेह ही BPSC Maker का ये श्रृंखला आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हो जाएगा। देखिए, दूसरे सोर्स पर आपको भटकने की कोई आवश्यकता नहीं है। यहाँ पर जब सम्मिलित तौर पर आपको एक ही जगह सारा चीज़ मिल रहा है तो दूसरे सोर्स पर भटक के आपको क्या फ़ायदा। चीज़ें जहाँ से भी आप प्रिपेयर कर रहे हैं तो कोशिश कीजिए कि वहीं पर आप रेगुलर बने रहें। मैं ये नहीं कहता यहीं से आप प्रिपेयर करें, लेकिन अगर आपको यहाँ पर अच्छा लगता तो यहाँ पर हमारे साथ आप बने रह सकते हैं। तो ये आपके हाथ पे है, जहाँ से भी आपको अच्छा लगे वहीं पे बने रहें, लेकिन रेगुलर बेसिस पर वहाँ पे फॉलो करेंगे तो तभी आपको फायदा होगा। ठीक है, कंटिन्यूटी जो होती है किसी भी कार्य को लेकर के वो बेहतर होगी तो एग्जाम में सफलता निश्चित आपको मिलेगी। अब देखिए, यहाँ पर हम आ चुके हैं आज के इस वीडियो के छठे प्रश्न पे। ये छठा प्रश्न के हाल ही में कौन सा राज्य सभी पंजीकृत वाणिज्यिक वाहनों को जोड़ने वाला पहला भारतीय राज्य बन गया है? तो इस तरह का पहल करने वाला भारत का पहला राज्य बना है हिमाचल प्रदेश, यानी कि ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में Himachal Pradesh vehicle location tracking device यानी कि VLTD से लैस सभी पंजीकृत वाणिज्यिक वाहनों को इमरजेंसी रिस्पॉन्स सपोर्ट सिस्टम से जोड़ने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। नोट कीजिएगा, VLTD जो डिवाइस है इससे मतलब सभी वाहनों को लैस किया जाएगा, जिसके माध्यम से आप यहाँ पर देख सकते हैं इन सभी वाहनों को VLTD के जरिए देश में कहीं भी ट्रैक किया जा सकता है। और इस तरह का पहल करने वाला जो पहला राज्य है ये भारत का पहला राज्य बना है हिमाचल प्रदेश। तो ये सारी जानकारी नोट कीजिएगा। अब यहाँ पर हिमाचल प्रदेश के बारे में हमने दो पॉइंट को शामिल किया कि हिमाचल प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी शिमला है और वहीं पर शीतकालीन राजधानी की बात करें तो ये धर्मशाला है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जयराम ठाकुर हैं और तथा यहाँ के जो राज्यपाल हैं ये है राजेंद्र विश्वनाथन विश्वनाथ अर्लेकर। तो ये दोनों पॉइंट नोट कर लीजिए। अब चलेंगे अगले हम यहाँ पर सातवें प्रश्न पे। ये सातवां प्रश्न है कि हाल ही में शेख मोहम्मद सबा अल सलेम किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कुवैत के प्रधानमंत्री अभी हाल ही में बने हैं। आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में शेख मोहम्मद सबा अल सलेम कुवैत के नए प्रधानमंत्री बने हैं। और यहाँ पर जो आप इस इमेज में देख रहे हैं यही है कुवैत के नए प्रधानमंत्री शेख मोहम्मद सबा अल सलेम। इनके बारे में हमने दो पॉइंट यहाँ पर शामिल किया है, दोनों को ध्यानपूर्वक देखिएगा। इससे पहले साल 2003 में उन्होंने विदेश मामलों के मंत्री और सामाजिक मामलों और श्रम के कार्यवाहक मंत्री के रूप में कार्य किया था। उसके बाद साल 2006 में उन्हें उप प्रधानमंत्री और विदेश मामलों के मंत्री नियुक्त किया गया था। तो दोनों जानकारी को यहाँ पर नोट कीजिएगा। अब यहाँ पर आगे के कुछ पॉइंट में हमने कुछ चीज़ों को शामिल किया है जो भी हाल ही में जो प्रमुख देशों में प्रधानमंत्री या फिर राष्ट्रपति बने हैं। तो यहाँ पर इसके तहत हमारा पहला पॉइंट है कि यायर लेपिड इजरायल के चौदहवें प्रधानमंत्री बने हैं। गुस्तावो पेट्रो कोलंबिया के नए राष्ट्रपति बने हैं। दिनेश गुणवर्धने जो कि श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री बने हैं। द्रौपदी मुर्मू भारत की नई राष्ट्रपति बनी है, जो कि आपको ये ध्यान रखना, द्रौपदी मुर्मू भारत की पंद्रहवीं राष्ट्रपति है। महिला राष्ट्रपति की बात करें तो दूसरी महिला राष्ट्रपति है। साथ साथ आदिवासी समुदाय के दृष्टिकोण से देखें तो ये पहली महिला आदिवासी राष्ट्रपति है। इनसे संबंधित एक वीडियो हमने चैनल पर अपलोड किया था, आप यहाँ पर ऊपर आई बटन पर क्लिक करके विस्तृत तौर पर जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही साथ इस वीडियो में हमने आपको ये भी जानकारी दिया था जो टॉप 50 प्रश्न एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं या फिर पूछे जाने की प्रबल संभावना है, वो सम्मिलित तौर पर इस वीडियो में शामिल किया गया है। आप वहां पर जाकर देख सकते हैं और फ्री में इसका पीडीएफ फाइल डाउनलोड करने के लिए टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें। और फिर यहाँ पर इसमें हमारा अगला पॉइंट है कि एलिजाबेथ बोर्न फ्रांस की पहली महिला प्रधानमंत्री बनी थी। ये सारे जो फैक्ट है ये बहुत बहुत इंपॉर्टेंट है, ये कभी भी किसी भी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ये नवीनतम नियुक्तियां हैं जहां से आपको चीज़ों को याद रखना है। अगला है आठवां प्रश्न। ये प्रश्न कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा भारत के पहले मानव यात्री ड्रोन वरुणा का अनावरण किया है। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस प्रश्न को आप इंपॉर्टेंट प्रश्नों की श्रेणी में रखेंगे। इस प्रश्न का जो हमारा राइट आंसर होगा ये होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि नई दिल्ली में भी हाल ही में इसका अनावरण किया गया। आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा भारत के पहले मानव यात्री ड्रोन वरुणा का अनावरण नई दिल्ली में किया गया। और यहाँ पर दिल्ली की बात है तो दिल्ली से रिलेटेड हमने कुछ पॉइंट शामिल किया है कि हाल ही में दिल्ली सरकार द्वारा पहले शिक्षक विश्वविद्यालय की स्थापना को मंजूरी दी गई और साथ साथ भारत का पहला smart manage EV charging station New Delhi में शुरू किया गया। अब यहाँ पर देखिए चर्चा हुई ड्रोन की, तो ड्रोन के बारे में अभी कुछ देर पहले जब मैंने मध्य प्रदेश के बारे में आपको विस्तृत जानकारी दिया था वहां पर आपको बताया था कि भारत का पहला ड्रोन स्कूल जो खोला गया है यह मध्य प्रदेश के ग्वालियर में खोला गया है। हालांकि ड्रोन नीति को, नई ड्रोन नीति को जो मंजूरी दिया है, ये मंजूरी देने वाला भारत का पहला राज्य है हिमाचल प्रदेश। ये दोनों फैक्ट जो है ये अपने आप में महत्वपूर्ण है, दोनों आई होप कि आप याद रखेंगे। अगला होगा हमारा नौवां प्रश्न। ये प्रश्न कि हाल ही में केंद्र सरकार ने एमएसपी व्यवस्था को मजबूत करने के लिए एक गठित समिति का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया है? तो इस प्रश्न का हमारा right answer option number A, यानी कि संजय अग्रवाल। आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में केंद्र सरकार ने देश में एमएसपी व्यवस्था को मजबूत करने के उद्देश्य से एक समिति का गठन किया है जिसके अध्यक्ष संजय अग्रवाल को बनाया गया है। ये नवगठित कर सकते हैं एक संगठन है जिसका अध्यक्ष अभी हाल ही में संजय अग्रवाल को बनाया गया है। एमएसपी की बात करें तो एमएसपी का जो अर्थ होता है ये होता है न्यूनतम समर्थन मूल्य। अब ये न्यूनतम समर्थन मूल्य क्या है, इसे आप यहाँ पर इसे आसान भाषा में समझ सकते हैं। इसका तात्पर्य उस मूल्य से है जो कि सरकार द्वारा किसानों को फसलों पर हानि होने की स्थिति पर उन्हें दी जाने वाली समर्थित मूल्य है। यानी कि फसलों का जो मूल्य होता है वो निर्धारित किया जाता है, यानी कि एमएसपी के थ्रू सरकार द्वारा जो रेट निर्धारित किया जाता है वो न्यूनतम मूल्य होता है जहां पर फसलों को उस मूल्य पर बेचा जाता है। एक तरह से कहा जाए ये सरकारी रेट होता है। तो आपको यहाँ से ध्यान रखना, अभी हाल ही में जो नवगठित संगठन है इसका अध्यक्ष अभी हाल ही में संजय अग्रवाल को बनाया गया है। अगला होगा हमारा यहाँ पर दसवां प्रश्न। ये दसवां प्रश्न हमारा यहाँ पर यह है कि पहली Khelo India fencing women's league की शुरुआत कहाँ हुई है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नई दिल्ली में भी हाल ही में इसकी शुरुआत हुई है।
आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में 25 जुलाई 2022 को पहली Khelo India fencing women's league प्रतियोगिता नई दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में शुरू हुई है और यह महिलाओं के लिए अपनी तरह की पहली राष्ट्रीय तलवारबाजी प्रतियोगिता होगी। ठीक है, ये आपको ध्यान रखना, ये भारत में अगर भारत के दृष्टिकोण से देखें तो भारत में महिलाओं के लिए पहली राष्ट्रीय तलवारबाजी प्रतियोगिता है जो कि अभी हाल ही में 25 जुलाई 2022 को इसका शुभारंभ हुआ है दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में। अब यहाँ पर हमने आगे पॉइंट में लिखा कि यह प्रतियोगिता तीन चरणों में आयोजित होगी और प्रत्येक चरण के लिए जो पुरस्कार राशि होगी ये सत्रह लाख से अधिक की पुरस्कार राशि होगी। चूंकि यह प्रतियोगिता दिल्ली के तालकटोरा स्टेडियम में शुरू हुई है तो ऐसे में दिल्ली से रिलेटेड हमने एक पॉइंट शामिल किया कि नई दिल्ली में हाइड्रोजन ऊर्जा पर पहले अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का उद्घाटन किया गया। अब यहाँ पर हम आज के आज के इस वीडियो के ग्यारहवें प्रश्न पे, ये प्रश्न कि हाल ही में पर्वतारोही समीना बैग केटू पर्वत पर फतेह हासिल की है, वे किस देश की पर्वतारोही है? इस प्रश्न को आप इंपॉर्टेंट प्रश्न की श्रेणी में रखेंगे। इस प्रश्न का हमारा राइट आंसर होगा समीना बेग पाकिस्तान की महिला पर्वतारोही। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर इस प्रश्न का राइट आंसर होगा। आपको जानकारी दे दूं कि हाल ही में पाकिस्तान की पर्वतारोही समीना बेग ने दुनिया की दूसरी सबसे ऊंची चोटी केटू पर फतह कर इतिहास रच दिया। इसके साथ ही वे केटू के शिखर पर पहुंचने वाली पाकिस्तान की पहली महिला भी बन गई। हालांकि इससे पहले बात करें तो इससे पहले साल 2013 में समीना बेग दुनिया की सबसे ऊंची चोटी एवरेस्ट फतह करने वाली पहली पाकिस्तानी महिला बनी थी, जो आप यहाँ पर इस इमेज में समीना बेग को देख रहे हैं, ये पाकिस्तान की पर्वतारोही है। आगे हमने यहाँ पर यह लिखा कि समीना बेग की टीम में छह महिलाएं थीं, जिनमें दो पाकिस्तानी, एक ईरान, एक सऊदी अरब, एक ओमान और एक ताइवान से शामिल थी, जो कि अभी हाल ही में केटू शिखर की कह सकते हैं सफलतापूर्वक चढ़ाई की है। तो ये सारी जानकारी यहाँ से आपको ध्यान रखना है। अगला है बारहवां प्रश्न। ये प्रश्न है कि हाल ही में जुलाई 2022 में आई एक रिपोर्ट के अनुसार भारत का विदेशी मुद्रा भंडार कितना हो गया है। ये रिपोर्ट अभी हाल ही में रिजर्व बैंक के द्वारा जारी किया गया और इस रिपोर्ट के आधार पर बात करें तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि पाँच सौ बहत्तर दशमलव सात अरब डॉलर। आपको जानकारी दूं कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा जारी रिपोर्ट के अनुसार जुलाई 2022 तक भारत का विदेशी मुद्रा भंडार गिरकर पाँच सौ बहत्तर दशमलव सात बिलियन डॉलर हो गया है। रिपोर्ट के मुताबिक पिछले 20 महीनों में यह अब तक का सबसे कम आंकड़ा है। ये जानकारी यहाँ से ध्यान रखिएगा। अब यहाँ पर रिजर्व बैंक की बात आई है तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की जो स्थापना हुई थी ये वर्ष 1935 में हुई थी और इसका मुख्यालय मुंबई में है। तो ये सारी जानकारी यहाँ से ध्यान रखिए। अब यहाँ पर हम चलेंगे आज के इस वीडियो के प्रश्न की ओर। तो आज की इस वीडियो का हमारा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि हाल ही में जारी भारत नवाचार सूचकांक यानी कि इंडिया इनोवेशन इंडेक्स में बिहार किस स्थान पर है। कंप्लीट जानकारी यहाँ से आपको दिया गया था, बताएं इस प्रश्न का राइट आंसर क्या होगा। आई होप कि आपने इस वीडियो से बहुत सारी चीज़ों को सीखा होगा। तो दोस्तों अगर आपको लगे कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें जरूर सपोर्ट करें। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।